Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप से शेयर करूँगी कैसे आप bump it से या फिर puff maker से आपकी hair पर puff hair style create कर सकते हैं बहुत ही easily and ये बहुत ही simple है अप्लाई करना तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको hair को select करना होगा, मैं आप जितनी बड़ी पूफ चाहते हैं उतनी क्वांटिटी में hair आपको लेना होगा तो मैं फर्न सेक्षिन में बस पूफ create करूँगी तो मैं इतना सा hair लोगी मेरी आइब्रो की ends से मैं hair लोगी तो इस तरह से आपको hair select करना है तो friends, hair को select करने के बाद आप selected hair को अच्छी तरह से कॉम कर लीजिए और उसे सामनी की तरफ ऐसे लाईए और बाकी बची hair को आप clutches से टाई कर लीजिए ताकि वो आपको डिस्टर्ब ना करे और इसके बाद आपको पूफ जो है बंपिट जो है उसे आपकी hair पर इस तरह से सेट करना है डोंट वरी यह अच्छी तरह से चिपक जाएगी क्योंकि इसमें वेल्क्रो है तो उसे चिपकाने के बाद आपको hair को कुछ इस तरह से फिलिप करना है उसकी उपर से नेक्स आपको एगेन hair को अच्छी तरह से कॉम कर लेना है स्मूद कर लेना है hair को अच्छी तरह से कॉम करने के बाद आपको जो बंपिट है जो पूफ मेकर है उसे सामनी की तरफ थोड़ी सी पुछ करना है पुछ करने से आपकी hair पर बहुत अच्छी तरह से पूफ क्रियेट हो जाएगी next hair को अच्छी तरह से सट करने के बाद bobby pin से उसे अच्छी तरह से सिक्यूर कर लीजिए and as you can see हमारी पूफ हेर स्टाइल यहाँ पर रडी है आप पूफ मेकर से पूफ हेर स्टाइल क्रियेट कर सकते है अगर आप पूफ क्रियेट नहीं कर सकते हैं तो आप इस तरह के bump it यूज़ करके बहुत ही आसान ही से पूफ क्रियेट कर सकते हैं तो friends I hope यह तुट्राइल आपके लिए हेलफु रहा होगा अगर वीडियो पसंदाती है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए अपके friends के साथ और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुली मिद भूलीएगा अगरे से और वे ऐसे वीडियो के लिए मिल्दियो निक्स फीडियो पर बाई